Copenhagen में फूलों की इस दुकान में घुसना हांस क्रिस्टियान एंडरसन के परीलोक में दाखिल होने जैसा है। यह एक ऐसे शख्स की दुनिया है जो न सिर्फ Denmark के एक मशहूर कहानीकार के साथ अपना नाम साझा करते हैं, बल्कि इन्हें फैंटेसी की दुनिया से प्यार भी है। टागे एंडरसन फूलों की दुनिया में किसी लेजेंड सरीखे हो गए हैं।
Hvad jeg elsker mest?
मुझे फूलों और पौधों की किस चीज़ से सबसे ज़्यादा प्यार है, ये बताना तो मुश्किल है।
Det er jo svært at sige, hvad man elsker mest. Altså for mig handler det jo ofte om at skabe nogle helheder, hvor der er mange forskellige elementer, der indgår.
ये पूरी तरह जादुई हैं। ये किसी भी जगह को परफेक्ट बना देते हैं।
एंडरसन पहले पेस्ट्री का बिजनेस करना चाहते थे, फिर उन्होंने तय किया कि वे फूलों, फूलदानों और उनके इंस्टॉलेशन के जरिए अपनी रचनात्मकता को बेहतर तरीके से दिखा सकते हैं। यही करते हुए अब उन्हें 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। उन्होंने स्वीडन में एक पूरा कंट्री स्टेट डिज़ाइन किया है। फूल और स्टील उनकी पहचान है। उन्होंने Denmark के शाही परिवार के लिए भी काम किया है। उनके पति मॉन्स दुकान चलाने में उनकी मदद करते हैं।
He, he was never interested in the market and and what the, the clients were asking for.
उनकी दिलचस्पी कभी बाजार या ग्राहकों की मांग में नहीं रही। पहली बात तो ये कि उन्हें अपनी पसंद का काम करना अच्छा लगता है और खुशकिस्मती से वो लोगों को इसे खरीदने के लिए राज़ी कर लेते हैं।
First of all, he wanted to do things that he liked, and, and then hopefully that he could um, seduce people to buy it.
तो मेरे ख्याल से किसी बिजनेसमैन के लिए ये बहुत ही प्यारा नज़रिया है।
So I think it's a, a very lovely attitude for, for, for a businessman.
इनकी दुकान किसी स्टूडियो जैसी लगती है, जहां विदेशों से भी ग्राहक आते हैं, जैसे कि चीन से। व्यस्त दिनों में ग्राहकों को यहां आने के लिए छोटी सी फीस देनी पड़ती है ताकि भीड़ बहुत ज़्यादा न हो जाए। फूलों का काम करने वाली टारिन हेम्प्री टागे एंडरसन के साथ काम करने और उनसे सीखने के लिए अमेरिका से आई हैं।
There's not many people that think like Tage, um, and because of that, it couldn't really exist anywhere else outside of Denmark, I would say.
टागे जैसे लोग बहुत ही कम हैं और इसी वजह से मैं तो कहूँगी कि ये काम Denmark के बाहर कहीं और हो ही नहीं सकता।
इसकी कोई गारंटी नहीं है कि इस फूलदान जैसी ऊंची कीमत पर बिकने वाली चीज़ें भी महंगे Copenhagen में इस दुकान को चलाए रख पाएंगी या नहीं। लेकिन शायद यही वो बात है जो एंडरसन की कला को और भी खास बना देती है, ये कि सब नश्वर है।